नमस्कार। बी पार्ट थर्ड हिंदी साहित्य के प्रथम प्रश्न पत्र की इस आभासीय कक्षा में आप सभी का स्वागत। हम सुदामा पांडे धूमिल को पढ़ रहे हैं। हमने पिछली कविता प्रौढ़ शिक्षा पढ़ी और अब उनकी बहुत ही प्रसिद्ध कविता मोची राम आज हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं। जैसा कि मैंने बताया कि धूमिल आम आदमी की बात करते हैं या कहें कि साठोत्तरी कविता आम आदमी की बात करती है, उनके जीवनचर्या की बात करती है, मजदूर की बात करती है, किसान की बात करती है, दलितों की बात करती है, शोषित और पीड़ितों की बात करती है। मोचीराम कविता में भी एक इसी प्रकार का आपको साक्ष्य भी और एक तुलना और एक जो बिल्कुल निम्न वर्ग से जो प्राण व्यक्ति आते हैं या भारत की जो वर्ण व्यवस्था या वर्ग व्यवस्था है, उसमें किस तरह से एक आम व्यक्ति जो निचले तबके से संबंध रखता है, उसका जीवन या उसकी सोच किस प्रकार की है, ये इस कविता में बताने का प्रयास धूमिल करते हैं। मोचीराम, रापी से उठी हुई आँखों ने मुझे देखा, आँखों ने मुझे क्षण भर टटोला और फिर जैसे पतियाए हुए स्वर में वह हँसते हुए बोला, बाबूजी, सच कहूँ, मेरी निगाह में ना कोई छोटा है, ना कोई बड़ा है। मेरे लिए हर आदमी एक जोड़ी जूता है जो मेरे सामने मरम्मत के लिए खड़ा है। और असल बात तो यह है कि वह चाहे जो है, जैसा है, जहाँ कहीं है, आजकल कोई आदमी जूते की नाप से बाहर नहीं है। फिर भी मुझे ख्याल रहता है कि पेशेवर हाथों और फटे हुए जूतों के बीच कहीं ना कहीं एक अदद आदमी है जिस पर टांके पड़ते हैं, जो जूते से झांकती हुई उंगली की चोट छाती पर हथौड़े की तरह सहता है। रापी आपने देखा होगा, मोची जब आप कोई चप्पल या जूता मरम्मत करते हैं तो एक लोहे का एक ऐसा उनके पास में आ, एक कहना चाहिए उनके काम आने वाला वाली एक वस्तु होती है जिसके ऊपर रख कर या जिस पर का सहारा लेकर वो मरम्मत करते हैं, उसे रापी कहते हैं। तो कभी शायद किसी मोची के पास बैठा है या दूर से उसे ऑब्जर्व या सॉरी उसे दूर से देख रहे हैं, या फिर कहें कि मोची की जो क्रिया प्रणाली या कार्य प्रणाली है उसे वो देख रहे हैं और शायद मोची से वार्तालाप कर रहे हैं या फिर किसी के माध्यम से उन तक ये वार्तालाप पहुँची है। बात करने वाला स्वयं मोचीराम है। कवि कहते हैं कि रापी से उठी हुई आँखों ने मुझे क्षण भर टटोला।
और फिर जैसे पतियाए हुए स्वर में वह हँसते हुए बोला। अपने काम में लगा हुआ था नीचे रापी पर अपने जो भी मरम्मत का काम था वो कर रहा था, लेकिन उससे आँखें उठाकर क्षण भर के लिए मुझे, माने कभी कहते हैं कि उसने मुझे टटोला, मुझे देखा, मुझे समझने का प्रयास किया और फिर पतियाए हुए और फिर बहुत ही विनम्र से, दयनीय से स्वर में उसने मुझे कहा हँसते हुए, माने अपने दुख को, अपनी पीड़ा को छुपाते हुए, हँसते हुए वह कहता है, बाबूजी सच कहूँ मेरी निगाह में ना कोई छोटा है ना कोई बड़ा। हो सकता है कि उस मोचीराम से ये सवाल किया गया हो तो उसका उत्तर देते हुए वो कहता है कि बाबूजी मैं कहाँ सोचता हूँ मेरे लिए कोई छोटा बड़ा नहीं है, मैं अपने कार्य पर इतना ज़्यादा एकाग्रचित हूँ कि मेरी नज़र में तो हर आदमी एक जोड़ी जूते की तरह है, जो कि पहनने, वो जूता मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण है, उसे पहनने वाला कौन है इस पर मेरा ध्यान नहीं जाता। मेरे लिए हर आदमी एक जोड़ी जूता है, मैं हर इंसान को केवल एक जोड़ी जूते की तरह ही देख पाता हूँ जो मेरे सामने आकर उनकी मरम्मत के लिए खड़ा होता है। मेरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ उसके जूते पर होता है, उसके व्यक्तित्व या उसके जात पात पर या उसके प्रतिष्ठा पर नहीं होता। और असल बात तो यह है कि वह चाहे जो है, जैसा है और जहाँ कहीं है, आजकल कोई आदमी जूते की नाप से बाहर नहीं है। फिर कहता है कि फिर मुझे ज़रूरत भी नहीं है, मैं क्यों देखूँ कि कौन कैसा है। असल बात तो यह है, ये आज़ादी के बाद की कविता है, तो वही साठ साठ के बाद की भारतीय जो व्यवस्था थी या भारतीय समाज जो प्रगति के पथ पर अग्रसर था, उस समय की जो कठिनाइयाँ, पीड़ाएँ, समस्याएँ थी, उन पर भी थोड़ा सा उनको ऊपर भी चर्चा होती चलती है। तो कहते हैं आज असल बात तो यह है कि कोई कहीं से भी आए, चाहे जो है, जो भी है, वो ऊँचा है, नीचा है, जैसा है, बड़ा है, छोटा है, जहाँ कहीं भी कहीं से भी आता है, आजकल कोई आदमी जूते की नाप से बाहर नहीं है। माने हर इंसान किसी ना किसी समस्या से ग्रसित है, हर व्यक्ति अपनी औकात और अपनी हैसियत समझता है। फिर भी मुझे ख्याल रहता है कि पेशेवर हाथों और फटे हुए जूतों के बीच कहीं ना कहीं एक आदमी है। लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ, यद्यपि मेरा ध्यान सिर्फ और सिर्फ जूतों पर होता है, लेकिन फिर भी मैं ये ज़रूर ध्यान रखता हूँ कि जिन जूतों की मरम्मत मैं कर रहा हूँ उन जूतों को पहनने वाला कोई व्यक्ति है। माने मेरे पेशेवर हाथ, मेरे जो मेरा पेशा जो है जूते चप्पल मरम्मत करने का, तो मेरा पेशा जो है, मेरा व्यवसाय जो है, मेरे व्यवसाय में निपुण मेरे हाथों को ये ज़रूर ध्यान होता है कि जिन जूतों, फटे हुए जूतों की मैं मरम्मत कर रहा हूँ, उसके और मेरे हाथों के बीच एक आदमी है जो इन जूतों को पहनेगा, जिससे मेरे मरम्मत किए हुए जूतों से शायद कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। जिस पर टाँके पड़ते हैं।
जो जूते से झांकती उंगलियों की चोट छाती पर हथौड़ों की तरह सहता है। जिस, जो मेरे सा पास आया है, निस्संदेह उसके जूते फटे हुए हैं, निस्संदेह फटे हुए जूतों की वो मरम्मत कराने ही मेरे पास आया है। अभिप्राय ये है कि जो भी मेरे पास आया है वह अपने फटे हुए जूते लेकर आया है, तो मेरा पेशेवर जो ज़िम्मेदारी है या मेरी व्यावसायिक उत्तरदायित्व मेरा ये है कि मैं उसे, उसके उस जूते को इस तरह सिलूं कि मुझे ये ध्यान रहे, इस तरह मरम्मत करूं कि मुझे ध्यान रहे कि इसे पहनने वाला कोई इंसान है और इसे पहनने के बाद उसकी जो झांकती हुई उंगलियां हैं वो झांके नहीं, उन जूतों की मरम्मत से वो छुप जाएं। क्यों? क्योंकि इन झांकती हुई उंगलियों से ही उसने सारी जो टांके पड़ते जूते वो चोटें सही हैं। माने अगर कोई कील चुभी है या कोई और तकलीफ हुई है उसके पैरों को, तो वो उन्हीं उंगलियों के माध्यम से हुई होगी जहाँ से कि वो फटे हुई जूतों से बाहर निकल रही थी। अगर हम इसका शब्द, इसका हम भावार्थ देखें तो हम ये समझें कि किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व को या कोई भी व्यक्ति पूर्णतः सुखी हो ये ज़रूरी नहीं है। कोई ना कोई कष्ट, कोई ना कोई पीड़ा उसे अवश्य होती है। धन्यवाद।